Hello guys, let's start our new session of learning. Okay okay, हम लोग आज के वीडियो में देखेंगे कि nature of management. हम लोग दो nature of management already discuss कर चुके हैं, management as art and management as science. Okay, आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे management as profession, राइट। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इस वीडियो में देखेंगे profession का मतलब क्या होता है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हैं और वो management से कंपेयर करके देखेंगे management से मैच करते हैं या नहीं है। अगर वो मैच करेंगे तो हम लोग क्या बोलेंगे कि management as a profession. अगर management से अगर, अ, उसके features मैच नहीं करते हैं management से तो हम लोग क्या बोलेंगे, management is not a profession. Okay, तो let's start the video and let's see the meaning of profession. Okay, profession can be defined as an occupation backed by specialized knowledge and training in which entry is restricted. तो profession क्या है? Profession एक ऑक्यूपेशन है जिसको गेन करने के लिए, जिसको लेने के लिए हम लोग को स्पेशल ट्रेनिंग और नॉलेज लेना पड़ता है इन दैट स्पेसिफिक फील्ड। ठीक है, दैट स्पेसिफिक फील्ड मतलब डॉक्टर है तो वो डॉक्टर के फील्ड में लेगा, ठीक है, लॉयर है तो वो लॉ के फील्ड में लेगा स्पेसिफिक नॉलेज, टीचर है तो वो टीचर, टीचिंग के फील्ड में स्पेसिफिक नॉलेज गेन करेगा। ओके, तो इसीलिए क्या है वो इस एक ऑक्यूपेशन है जिसमें क्या होता है, एक स्पेशल नॉलेज और ट्रेनिंग लेना पड़ता है and in which entry is restricted. और वहाँ क्या है, एंट्री रिस्ट्रिक्टेड होती है। इसका मतलब ये एंट्री रिस्ट्रिक्टेड होती है, इसका मतलब ये होता है कि अब, अ, हर लोग मान लो सोचेंगे कि मैं कल डॉक्टर बन जाऊं तो वो डॉक्टर नहीं बन सकता है। ठीक है, मान लो कल कोई कोई सोचता है कि मैं लॉयर बन जाऊं, ठीक है, तो वो लॉयर नहीं बन सकता है। ठीक है, क्यों नहीं बन सकता है? क्योंकि उसको, अ, लॉयर बनने के लिए या डॉक्टर बनने के लिए वो एक कोर्स करना पड़ेगा, एक स्पेसिफिक नॉलेज गेन करना पड़ेगा, एक सिस्टम के थ्रू जाना पड़ेगा। और जब तक वो स्पेसिफिक नॉलेज नहीं गेन किया है, ट्रेनिंग नहीं मिला हुआ है, एक स्पेसिफिक नॉलेज नहीं मिला हुआ है, वो कोई भी उस एक फील्ड में नहीं जा सकता है। एक फील्ड में, एक ऑक्यूपेशन में जाने के लिए उसको एक बॉडी ऑफ नॉलेज जो भी बन-, बनाया गया है, बुक मटेरियल, कोर्स, प्रोसेस, सबके थ्रू जाना पड़ेगा, तब उसको क्या मिलेगा, एक स्पेसिफिक नॉलेज मिलेगा। ओके, इसीलिए हम लोग इसमें क्या बोलते हैं कि entry is restricted. So let's see the feature of profession. इसका पहला फीचर है well defined body of knowledge. Well defined body of knowledge हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, बाकी वाले जो नेचर थे उसमें, उसमें क्या है कि अगर आपको डॉक्टर बनना है तो आपके लिए वेल डिफाइंड स्टडी मटेरियल है, प्रोसेस है, जिसको आप एक्वायर करोगे, पढ़ोगे तो आप क्या बन जाओगे, डॉक्टर बन जाओगे। इन द सेम वे देखिए ये जो फीचर है वो management से मैच किया है, इसलिए मैंने इसके बगल में टिक लगाया हुआ है। तो मैनेज, मैनेजर भी बनने के लिए क्या है, आपको एमबीए करना पड़ेगा, बीसीए करना पड़ेगा, ओके, तब आप क्या बनोगे, मैनेजर बनोगे। तो ये दोनों पॉइंट आपस में मैच करते हैं। दोनों के लिए well defined body of knowledge है। दोनों को, जैसे आप डॉक्टर भी बनोगे तो भी आपको लिए एक प्रोसेस है कि आपको एंट्रेंस एग्जाम निकालना पड़ेगा, बहुत पढ़ना पड़ेगा और एक कोर्सेज करने पड़ेंगे, ठीक है, एक प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा। In the same way management में भी क्या है कि आपको मैनेजर बनने के लिए एमबीए करना पड़ेगा, बीसीए करना पड़ेगा, मतलब उसके लिए भी क्या है, एक वेल डिफाइंड प्रोसीजर है जो, जो कि आपको उसके नॉलेज गेन करने के लिए उस प्रोसीजर के थ्रू जाना पड़ता है। ओके, तो first feature of profession and management are same when you come when you will compare the things. Okay, अब हम लोग जाते हैं सेकंड फीचर की तरफ। Second feature is restricted entry. As explained earlier कि एंट्री रेस्ट्रिक्टेड मतलब होता है कि आप कल को आपको अगर मन करता है कि जैसे मैं अभी टीचर हूँ, अब मुझे कल को मन करता है कि मैं डॉक्टर बन जाऊँ, तो मैं नहीं बन सकती। क्यों नहीं बन सकती? कि क्योंकि मैंने एमबीए का डिग्री नहीं लिया है। ओके, ठीक है, तो अगर इसीलिए अगर मुझे अगर कल को लॉयर बनने का मन है तो मैं नहीं बन सकती। क्यों? क्योंकि मैंने लॉयर की डिग्री नहीं ले रखी है। इन द सेम वे कि यहाँ पे profession में क्या हो जाता है कि एंट्री रिस्ट्रिक्टेड होती है, ठीक है, आप एक स्पेसिफिक कोर्स करके उस नॉलेज को गेन करते हो, सर्टिफिकेट लेते हो कि ठीक है, तभी आप उसमें एंटर कर सकते हो उस पर्टिकुलर profession में, अदरवाइज उसमें एंटर नहीं कर सकते हो। बट management के लिए ऐसा कोई भी रूल्स नहीं है, वहाँ पे एंट्री रिस्ट्रिक्टेड नहीं है। वहाँ आप जब चाहो तब जा करके एक्सपीरियंस अगर किसी पर्सन का हो जाता है काफ़ी तो वो मैनेजर बन सकता है। ओके, तो this feature of profession doesn't matches with the, so this feature of profession doesn't matches with the feature of management. Okay, ये दोनों का फीचर आपस में नहीं मिलते हैं, that is why I have crossed here. Third feature की बात करें तो है प्रेजेंस ऑफ प्रोफेशनल एसोसिएशन। देखिए, अगर आप, अ, अगर आप सीए बनोगे तो आप बनोगे इंस्टीट्यूट ऑफ और चार्टेड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया के मेंबर। ओके, अगर आप लॉयर बनोगे तो आप बार काउंसिल के मेंबर कहलाओगे। In the same way doctor बनोगे तो भी एक काउंसिल के मेंबर कहलाओगे। ओके, तो इस तरह से जो भी प्रोफेशंस होता है वहाँ पे आप जब वो profession को एक्वायर करते हो तो किसी ना किसी एसोसिएशन के साथ जुड़ जाते हो, ठीक है। बट आप Management में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। मैनेजमेंट में क्या है, ऐसा कोई भी एसोसिएशन नहीं है। एक एसोसिएशन है ऑल इंडिया मैनेजमेंट करके, जो कि ऑप्शनल है, कंपलसरी अभी तक नहीं है। ओके, तो, तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो फीचर है profession का वो मैनेजमेंट से मैच नहीं करता है, ठीक है। फोर्थ है existence of ethical code. Ethical code मतलब होता है rules and regulations. Ethical code मतलब होता है रूल्स एंड रेगुलेशंस। हर एक profession के साथ कोई ना कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस जुड़ा हुआ है, जो कि जैसे फॉर एग्जांपल लॉयर है तो उसके उसको बहुत सारे बुक्स पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है, जिसमें कि बताया रहता है कि इस सेक्शन में ये है, तो वो क्या है, रूल्स है, कोड है, कंडक्ट है। ओके, अगर टीचर है तो उसको बताया जाता है कि आपको ये ये तरीका है पढ़ाने का, ठीक है, यूज that method, ठीक है। तो जो भी profession की आप बात करें तो उसमें कोई ना कोई एथिकल कोड होता है, that is rules and regulations, जो कि उस पर्सन को फॉलो करना होता है, जो कि जो भी जिस profession से बिलोंग करता है। ओके, बट मैनेजमेंट में ऐसा कुछ भी अभी तक नहीं है, फ्यूचर में होने की संभावना है, बट अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये दोनों जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है, ठीक है, जो एग्जिस्टेंस ऑफ एथिकल कोड है, ये जो profession का जो फोर्थ पॉइंट है वो मैनेजमेंट से मैच नहीं करता है। Fifth point is service motive. मतलब आप अगर डॉक्टर को देख लो तो वो सबसे पहले तो सर्विस मोटिव के लिए क्रिएट होता है, बाद में भले आप बोलोगे कि मैम वो तो काफ़ी हैवी फीस लेते हैं, तो वो लेते हैं, ठीक है, बट उनका मेन मोटिव क्या होता है, सर्विस मोटिव होता है, जो कि लोग भूलते जा रहे हैं, वो सेकंड इशू है वो। बट वो कैसे क्रिएट होते हैं, सर्विस मोटिव के लिए क्रिएट होते हैं। सर्विस को, सर्विस मोटिव मत, सर्विस मोटिव का मतलब ये नहीं है कि फ्री में करना, मतलब सर्विस प्रोवाइड करते हैं। देख, एजुकेशन भी सर्विस प्रोवाइड करना है, ठीक है। आप किसी की, किसी को सर्विस दे रहे हैं, जैसे लॉयर क्या करता है, सर्विस देता है, ओके। डॉक्टर क्या करते हैं, अपनी सर्विस देते हैं, ओके। तो profession is service motive, but लेकिन आप मैनेजमेंट पर सर्विस मोटिव नहीं बोल सकते हो। तो ये जो फीचर है लास्ट वाला, किसका, profession का, वो मैनेजमेंट से मैच नहीं करता। सिंस देखोगे कि चार फीचर में, ये देखिए चार फीचर ऑफ मैनेजमेंट है, four features, well defined body of knowledge, restricted entry, presence of professional associations, existence of ethical code, service motive. ये देखो कि पांच फीचर में से चार फीचर मैच नहीं करते हैं, सिर्फ एक फीचर ही मैच करता है। तो हम लोग क्या कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे, कंक्लूजन ये ड्रॉ करेंगे कि management does not mean the exact, does, sorry, management does not have the Have the exact criteria of profession. मतलब मैनेजमेंट को हम लोग एग्जैक्टली profession नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि इसके बहुत सारे फीचर जो है profession के साथ मैच नहीं होता है। इसको फ्यूचर में इसका मैच होने का चांसेस है, मतलब profession बनने का फुल्ली चांसेस है, but at present we can't say that profession, sorry, management is exactly a profession. ठीक है, so hope you will understand the video. Go through the video again if you don't understand. Okay, thank you.